नमस्कार, मैं हूँ ज्योति अरोड़ा और मैं आप सभी Zee उत्तरप्रदेश-उत्तराखंड के दर्शकों का इस खास प्रोग्राम Zindagi Aaj Kal में स्वागत करती हूँ। इस प्रोग्राम में मैं आपको आज का राशिफल बताने जा रही हूँ। आज है वीरवार यानी कि गुरुवार। आज के दिन का आपका आपके सन साइन के हिसाब से जो राशिफल बनता है वो मैं आपको बताऊंगी अपने टैरो कार्ड्स की मदद से। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं एरीज यानी कि मेष राशि से। तो आप अगर आपका सन साइन है एरीज यानी कि मेष, तो आपके लिए क्या निकल कर आता है आज का टैरो फोरकास्ट? तो आपके लिए निकल कर आया है कार्ड मैजिशियन। मैजिशियन बताता है कि आज के दिन आप लोगों को बहुत प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। ये कार्ड बताता है कि आज का दिन आप लोगों को उसी तरह से दृश्य दिखाएंगे जैसा आप चाहते हैं। आप बहुत ही कम रिसोर्सेज में वो चीज करा पाएंगे, वो चीज कर पाएंगे जैसा कि आप चाहते हैं। अगर आपकी तबीयत खराब है तो ये कार्ड सजेस्ट करता है कि आप एक बिल्कुल अच्छे चिकित्सक के हाथ में हैं और आपकी जो भी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी रिजॉल्व होने वाली है। चलिए अब दूसरी राशि की बात करते हैं। तो टॉरस यानी कि वृषभ राशि की बात कर ली जाए तो आपके लिए आज का टैरो कार्ड निकल कर आता है the hierophant. The hierophant का कार्ड बताता है कि आज मिलेगा आपको अपने गुरुओं का आशीर्वाद। ये कार्ड ये भी बताता है कि कोई ऐसी समारोह जिसमें कि आप मतलब अपने गुरुओं का साथ मिले, अपने सीनियर्स का सपोर्ट मिले, ऐसे समारोह में आप सम्मिलित हो सकते हैं। ये कार्ड बताता है कि आप अपनी रूढ़िवादी विचारों के साथ ही आगे बढ़ना चाहेंगे। ये कार्ड इंडिकेशन देता है एक अरेंज्ड मैरिज का जिसमें रीति रिवाजों के साथ शादी के बारे में बात की जाए। तो ऐसी अगर स्थिति है कि शादी की बात की जा रही है तो आप ये मत सोचिएगा कि आप कट शॉर्ट पे शादी कर लेंगे। ये तो बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स मेथड से शादी होने वाली है अगर आपकी कोई प्लानिंग चल रही है ऐसी तो। चलिए अब तीसरी राशि का रुख करते हैं। तो जेमिनी की बात कर लीजिए। तो आज का दिन जो गुरुवार का दिन है जेमिनी राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है? तो जेमिनी के लिए निकल कर आता है टेन ऑफ हार्ट्स का कार्ड। टेन ऑफ हार्ट्स का कार्ड आपके लिए बहुत सुंदर कार्ड निकल कर आया है। ये कार्ड खुशियां दिखाता है। ये कार्ड कहता है कि अपने लोगों के साथ रहने का आपको बहुत ही ज्यादा सुखद अनुभव होने वाला है। आपके अपने आपको वो खुशियां देंगे जो आप अब तक जो है उनसे विहीन रहे हैं, आप नहीं उनको एंजॉय कर पा रहे थे। ये कार्ड ये भी बताता है कि, कि कोई ऐसा धार्मिक आयोजन आप अटेंड कर सकते हैं जिसमें आप काफ़ी पॉजिटिव और काफ़ी ज़्यादा जो है ना बहुत उत्साहित महसूस करेंगे। तो आज का दिन अच्छा है आप लोगों के लिए। अब हम भावुक साइन कर्क राशि वालों के लिए बात कर ली जाए तो कैंसर यानी कि कर्क राशि वालों के लिए निकल कर आया है प्रिंसेस ऑफ हार्ट्स का कार्ड। ये कार्ड एक प्रेम संदेश का कार्ड है। ये कार्ड ये भी बताता है कि आपका अगर कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट आने वाला था जिसमें आपको ये नहीं पता था कि ये डॉक्यूमेंट पॉजिटिव मैसेज लेकर आएगा या नेगेटिव मैसेज लेकर आएगा, तो ये आप मानकर चलिए कि वो मैसेज होगा एकदम पॉजिटिव, क्योंकि ये कार्ड बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी देता है। लव मैसेजेस एक्सचेंज तो डेफिनेटली होते हुए नजर आ रहे हैं, तो लवर्स के लिए तो ये बहुत ही अच्छा दिन रहने वाला है आज का। अगली राशि की बात कर ली जाए तो लियो यानी कि सिंह राशि की बात करते हैं। अब तो सिंह राशि के लिए मैंने निकाला है ये कार्ड। सिंह राशि के लिए निकल कर आया है द वर्ल्ड। ये कार्ड बताता है कि सिंह राशि वाले आज के दिन फ्रेंडशिप को बहुत ज्यादा महत्व देने वाले हैं। आज शायद आप अपनी फैमिली में इतना इन्वॉल्व ना हो, आपको लगे कि चलो फैमिली के साथ तो सब कुछ ठीक ठाक है ही, आज दोस्तों के साथ समय बिताया जाए, क्योंकि दोस्त हैं उनके साथ बहुत आप लाइवली फील करेंगे और बहुत सारे ऐसे रुके हुए काम हैं जो आज आप कंप्लीट करने के बारे में भी सोचेंगे और कंप्लीट भी कर पाएंगे। तो आपके लिए आज का दिन मैं काफी अच्छा मानती हूँ। और अगली राशि की भी बात कर लेते हैं तो लियो के बाद अब है वर्गो यानी कि कन्या राशि की बात। तो कन्या राशि का आज का जो टैरो फोरकास्ट है वो ये है। कन्या राशि के लिए जो कार्ड निकल कर आता है, देखिए एम्प्रेस का कार्ड, ये एम्प्रेस का कार्ड ये बताता है कि आपके लिए आज का दिन, पहली बात तो ये कि आज अगर आप महिला हैं तो आज आपका जो है ना, आज का बहुत ब्यूटीफुल डे है in the term, in terms of कि आपकी फिजिकली, फिजिकल ब्यूटी जो है ना बहुत अच्छी निखर कर आएगी। कभी कभी होता है ना कि हमारा गुड हेयर डे होता है, बैड हेयर डे होता है, कभी कभी हमारी स्किन बहुत अच्छी लगती है, तो आज आप बहुत अट्रैक्टिव लग सकते हैं। तो आज भगवान आपको एक तरह से आशीर्वाद देगा कि चलिए आज हम आपको रूप प्रदान करते हैं। वैसे रूप बढ़ाने के लिए आप सबको एक छोटी सी टिप यह है कि आप भगवान को अगर फ्लावर्स ऑफर करते हैं तो भगवान आपको ब्लेस करता है एक ब्यूटीफुल आउटलुक से। तो फ्लावर्स ऑफर करना एक अच्छी जो है ना ऑफरिंग होती है भगवान को। तो इस कार्ड के बारे में और बात कर लीजिए आप लोगों के लिए। तो ये कार्ड ये बताता है कि आप के घर में इस पूरे सप्ताह की बात नहीं हो रही, आज के पर्टिकुलर दिन की बात हो रही है। कोई ऐसी नियर रिलेटिव्स में कोई अच्छी गुड न्यूज भी आ सकती है कि किसी का कंसेप्शन ऑफ चाइल्ड है, संतान प्राप्ति हो सकती है किसी की, तो आप बहुत खुश होंगे इस न्यूज को सुनने के बाद। चलिए अब अगली राशि का रुख करते हैं। तो अब हम तुला राशि की बात करते हैं। तुला राशि बहुत ही बैलेंस्ड व्यक्तित्व के लोग माने जाते हैं आप लोग। तो आप लोगों के लिए कार्ड निकल कर आता है प्रिंसेस ऑफ वॉन्ड्स का, यानी कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो कि आप लोगों के लिए बहुत समय से प्रतीक्षित था, वो डॉक्यूमेंट अब अराइव कर सकता है, वो डॉक्यूमेंट शायद आप अब अपने हाथों में ले पाएंगे। और ये कार्ड ये भी बताता है कि अगर आप जॉब के लिए सर्च कर रहे थे तो कोई इंटरव्यू का कॉल भी आज आपको आ सकता है, या हो सकता है कंसल्टेंट आपसे आज कुछ बात करे। तो आप लोगों के लिए ये था। तो स्कॉर्पियो की भी बात कर ली जाए तो वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या है आज का फोरकास्ट। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए प्रिंसेस ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड, देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए आज आपको अपनी वाणी, मतलब मुझे लगता है कि आज आपकी वाणी जो होगी ना वो थोड़ी सी आज आप नेगेटिव बातें भी करेंगे, थोड़ी सी कट कटु बातें लोगों से शायद करेंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ कटु बातें करना जो है समय के अनुसार ज़रूरी भी होता है। लेकिन ये कार्ड ये भी बताता है कि कोई अपसेटिंग न्यूज़ आपको फर्दर अपसेट भी कर सकती है, बट ये दिन निकल जाएगा। आप इस दिन को एज इट इज़ लीजिए कि ये एक पासिंग फेज है। अब अगली राशि का रुख करते हैं तो सैजिटेरियस की बात कर ली जाए तो धनु राशि के लिए कार्ड चलिए मैं यहाँ से निकालती हूँ। धनु राशि के लिए निकल कर आया है एट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड। धनु राशि का ये जो कार्ड है, देखिए इस कार्ड में ये जो ये पर्सन है ये हर तरह से स्वोर्ड से घिरा हुआ है, इवन सर पर भी एक स्वोर्ड है, तो मतलब मूव ही नहीं कर सकता। यानी कि आपने खुद अपने लिए बाउंड्रीज क्रिएट कर करी हुई है, इस तरह का कुछ सिचुएशन क्रिएट हो सकता है। आप खुद अपने लिए लिमिटेशंस खड़ी कर सकते हैं। ये कार्ड ये भी बताता है कि आप खुद अपने लिए प्रॉब्लम खड़ी करो और दूसरे पे ब्लेम करो, ऐसी स्थिति आ सकती है। तो आपको दूसरों पे ब्लेम गेम करने से कोई लाभ नहीं होने वाला, क्योंकि आप अपनी सॉल्यूशन प्रॉब्लम से खुद ही सॉल्यूशन निकालेंगे, खुद ही उससे बाहर निकलेंगे, तभी आप अपने आप को फ्री कर पाएंगे। तो ये है आपके लिए। अब अगली राशि की बात कर ली जाए तो कैप्रिकॉन के बारे में देखते हैं। कैप्रिकॉन के लिए है ये कार्ड। तो मकर राशि के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है। ये बताता है कि फ्यूचर में आपका जो फाइनेंशियल वेलबींग है वो कैसी होगी, उसकी शुरुआत होने का आज का दिन है। कुछ ऐसी चीज हो सकती है जो फ्यूचर में आपको बेनिफिट दे। आज का दिन वैसे भी कुछ छोटा मोटा गेन आपको होता हुआ नजर आता है। और अब अगली राशि का भी हम रुख करते हैं तो हम बात करते हैं एक्वेरियस की। तो एक्वेरियस के लिए कार्ड निकल कर आता है किंग ऑफ वॉन्ड्स का। किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत ही जैसे बोलते हैं लोगों की मदद करने वाले लोग होते हैं, लोगों का साथ देने वाले लोग, साहसी लोग, ऐसे व्यक्तित्व वाले व्यक्ति आज आप माने जाएंगे। साथ ही साथ ये भी हो सकता है कि इस तरह के नेचर वाला कोई व्यक्ति आपके जीवन में आए और आपकी सहायता करे। तो आपके लिए आपका व्यक्तित्व भी लोगों लोगों से सराहा जाएगा और आपके आपकी भी हेल्प करने के लिए उसी तरह के व्यक्ति आज सामने आएंगे, तो आपके लिए अच्छा दिन हो सकता है। चलिए अब आखिरी राशि की बात करते हैं, मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए जो कार्ड निकल कर आया है, आपके लिए कार्ड निकल कर आया है एट ऑफ वॉन्ड्स का। एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है एक स्पीड कार्ड। ये बताता है आपके रुके हुए काम तुरंत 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 बनते हुए जाएंगे और जितने भी चैनल्स हैं वो ओपन अप हो जाएंगे और आपको लगेगा कि ये काम अब तक तो हो नहीं रहा था, लेकिन इतनी स्पीड से कैसे होने लग गया। तो आप आज के दिन बहुत पॉजिटिव रहिए और बस आप अपने काम पे लग जाइए, देखिएगा सारे काम छट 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 पूरे होने शुरू हो जाएंगे। तो ये आप सबका आज का टैरो फोरकास्ट था कि आज आपका दिन कैसा जाने वाला है। चलिए मैं आपको एक टिप देती हूँ कि मेरे पास आप लोगों ने लिखा कि आप में से कई लोग हैं जिनमें शादी नहीं हो रही, जिन लोगों की, तो अगर आपकी शादी नहीं हो रही तो उसके लिए एक शानदार टिप मैं आपको देती हूँ। वो है ये कि एक आप किसी फ्लावर शॉप पे जाइए जहाँ पर आर्टिफिशियल फ्लावर्स मिलते हो, वहाँ पर पियोनी फ्लावर्स मिलते हैं। पियोनी फ्लावर्स कुछ इस तरह के दिखने वाले फ्लावर्स होते हैं, ये पियोनी फ्लावर्स हैं। अगर पियोनी फ्लावर्स आपको एग्जैक्टली ना मिले तो आप पियोनी फ्लावर्स की पेंटिंग भी ले सकते हैं और इस पेंटिंग को आप अपने घर की साउथ वेस्ट डायरेक्शन में लगा सकते हैं। अगर आपका मतलब कुछ आपके घर में अविवाहित बहन भाई हैं तो आप साउथ वेस्ट में लगाएंगे तो उनके लिए रिश्ते आने शुरू हो जाएंगे। अगर आप खुद अविवाहित हैं तो आप अपने बेडरूम की साउथ वेस्ट में लगा लीजिए। और एक चीज़ और, अगर आपको अपने रिश्तों में और मधुरता लानी हो तो आप नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में भी इसको प्लेस कर सकते हैं, क्योंकि इस साल नंबर फोर डायरेक्शन भी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में है। तो इस टिप से आप बेनिफिट उठाइए और अपने सिंगलहुड को आप बाय बाय करके जीवन में किसी को आमंत्रित कीजिए। तो ये स्पेशल टिप्स आप सबके लिए आज के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि इस टैरो फोरकास्ट से आप सब बेनिफिट उठाएंगे और आने वाले दिन में आप सबके लिए मेरी तरफ से शुभकामनाएं। तब तक अगले एपिसोड तक के लिए मेरी तरफ से नमस्कार।